Now let's solve exercise B. Read each pair of sentences given below. Find from the box a word which completes both the sentences and fill in the blanks. यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हमें, तो उसमें से क्या कौन सा फिट हो रहा है उस तरीके से हमें आंसर्स फिल करने हैं, ठीक है। फर्स्ट, और आंसर अगर बीट लिखा है तो बीट दोनों में फिट हो जाएगा, उस तरीके से आंसर हमें वो चूज करने हैं, ठीक है। First, A, Lancy is dash on the bed, और सेकेंड है I know Apsara is dash to me, यानी उसमें क्या आएगा, लाइंग। कैसे देखो, इसमें तो हमें पता चल गया कि Lancy lying on the bed, यानी कि लेटी हुई है बेड पे। और दूसरा क्या है, I know Apsara is lying to me, यानी कि वो मुझसे झूठ बोल रही है, ठीक है। तो इसमें दोनों वर्ड का मीनिंग चेंज है लेकिन स्पेलिंग एक ही है, right. Next, Arshid asked his mother if he could go out, uh, go out to dash. उसमें क्या आएगा, प्ले। Uh, उसने अपनी मम्मी से पूछा कि वो बाहर जा सकता है खेलने के लिए, यहाँ पे प्ले का मतलब खेलना है। और Shikha is acting in a play, ये भी सही है। और ये यहाँ पे प्ले का मतलब क्या है, नाटक या कुछ भी जो, अ, परफॉर्म करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आएगा प्ले। दोनों की जगह पे प्ले है आंसर, लेकिन दोनों का मतलब अलग-अलग है, right. Next, third one, I need only a little dash of sugar in my coffee, यानी मुझे थोड़ा ही, यानी लिटिल बिट, यानी ये आंसर आएगा। और दूसरा है my brother who is only six months old dash me yesterday, यानी बीट मी यस्टरडे, वही आएगा आंसर, क्योंकि हमें दोनों में एक ही आंसर लिखना है। तो यहाँ पे बीट का मतलब थोड़ा होता है कि I need only a little bit of sugar in my coffee, और यहाँ पे बीट का मतलब क्या है, my brother who is only six months old beat me yesterday, यानी कि उसने मुझे मारा। यहाँ पे बीट का मतलब होता है मारना, ठीक है। Next, we must dash the boat our self, तो क्या आएगा, रिंग या रो, ठीक है। हमें इसमें पता नहीं चला कि क्या है, तो अभी हम सेकेंड सेंटेंस पढ़ते हैं।
Our seats are in the front dash. इसमें क्या आएगा? यस, रो आएगा। कैसे पता चला? हम जब भी मूवी देखने जाते हैं तो हम सीट फ्रंट रो या बैक रो वाली लेते उस तरीके से, या मिडल रो वाली, तो हमें अच्छा व्यू मिले। यानी रो यानी ये रो, और कॉलम ऐसे वाले होते हैं उसे कॉलम और ये रो कहते हैं, राइट। तो यहाँ पे भी आंसर रो आएगा, ठीक है। We must row the boat our self. यहाँ पे रो का मतलब क्या है? हमें बोट अपने खुद से चलानी होगी। और यहाँ पे रो का मतलब ऐसी row. Our seats are in the front row, ठीक है। Next, Harsha is wearing a silver dash on her finger. Yes, ring आएगा आंसर, मुझे पता चल गया कि एक ही आंसर बताए तो मैम क्यों पढ़ा रही है, लेकिन यहाँ पे भी मीनिंग डिफरेंट है। Harsha is wearing a silver ring on her finger, right. और दूसरा क्या है? Please dash me when you reach home. और यहाँ पे भी आंसर आएगा रिंग, और ये रिंग यानी कॉल करना। Please ring me when you reach home. ठीक है, समझ में आ गया? वेरी गुड। तो हमने आज सॉल्व की Worksheet 7, उसकी सारी एक्सरसाइज, एंड Worksheet 8 उसकी भी दोनों एक्सरसाइज। ओके, तो ये सब चीज़ें आपके लिए होमवर्क है। और आपको क्या करना है कि ये सेंटेंस आपको खुद से बनाना है, ठीक है। आप जितने अपने आप से सेंटेंस बनाओगे तो आपकी वोकेबलरी उतनी ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है।